अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 10th। आज हम स्टडी करेंगे Chapter no 13 Electrostatics। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। तो Chapter no 13 electrostatics। First of all हम करंट के बारे में स्टडी करते हैं। आपने पढ़ा होगा the flow of charges is called current. Charges का फ्लो करना, इसे हम कहते हैं करंट। अब Electrostatics पढ़ते हैं कि ये क्या है। The study of charges at rest is called electrostatics और स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। तो वो चार्जेस जो रेस्ट की हालत में हैं, जो रुके हुए हैं, जो मूव नहीं कर रहे, उन चार्जेस की स्टडी को हम कहते हैं Electrostatics या फिर हम उन्हें कहते हैं स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। अब अगर हम डेली लाइफ से इसकी एग्जांपल लें तो आप रिमोट कंट्रोल्स में जो सेल यूज करते हैं, उन सेल के अंदर जो चार्जेस मौजूद हैं वो भी रेस्ट की हालत में हैं, वो मूव नहीं कर रहे अनलेस एंड अनटिल अगर आप उस सेल को कहीं कनेक्ट नहीं करते, तो उन चार्जेस की स्टडी को हम कहेंगे Electrostatics या फिर हम कहेंगे स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। क्लियर? सिमिलरली इस चैप्टर में हम वो चार्जेस जो रेस्ट की हालत में हैं, हम उनके इलेक्ट्रिक फील्ड को डिस्कस करेंगे, उनकी इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी को डिस्कस करेंगे। क्लियर? और इनके डिफरेंट मेजर्स भी हम इस चैप्टर में हम स्टडी करेंगे। तो आज हम अपना फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, that is 13.1 production of electric charges. कि Electric Charges जो हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं। अब यहां पर एक स्टेटमेंट लिखी है, we can produce electric charge by rubbing a neutral body with another neutral body. कि हम Electric Charge प्रोड्यूस कर सकते हैं एक न्यूट्रल बॉडी को दूसरे न्यूट्रल बॉडी के साथ रब करके। अगर हम एक बहुत सिंपल सी एग्जांपल लें, लाइक एक प्लास्टिक कॉम, अगर आप उसको अपने बालों में रब करें और रब करने के बाद आप उसको स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर के पास लेकर आए तो वो पेपर जो है वो फौरन से अट्रैक्ट होकर उस कॉम से चिपक जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? Just because of static electricity या फिर Electrostatics.
क्योंकि हमने उस प्लास्टिक कॉम को जो कि न्यूट्रल थी उसको हमने रब किया अपने बालों में। जब बालों में रब किया तो उस कॉम के ऊपर एक चार्जेस जो है वो डेवलप हो गए और उन चार्जेस ने क्या किया, वो जो स्मॉल पीस ऑफ पेपर थे उनको अट्रैक्ट करवा लिया और वो पीस ऑफ पेपर जो है वो अट्रैक्ट होके उस कॉम के साथ जाके चिपक जाते हैं। क्लियर? तो अब इससे आप ये एनालिसिस कर सकते हैं कि एक न्यूट्रल बॉडी को भी हम रब करने से Electric Charge प्रोड्यूस कर सकते हैं। ओके, अब आपकी बुक में दो एक्टिविटीज दी गई हैं, हम वन बाय वन इन एक्टिविटीज को डिस्कस करते हैं। इससे आपका ये कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से दो चार्जेस प्रोड्यूस होते हैं। नाउ एक्टिविटी 13.1, जिसमें उसने कहा कि एक प्लास्टिक रॉड है, इस प्लास्टिक रॉड को आप एक फर के साथ रब करें। ओके, आपने इसको किसके साथ रब करना है? आपने इस प्लास्टिक रॉड को एक फर के साथ रब करना है। अब फर के साथ रब करने से होगा क्या कि ये प्लास्टिक रॉड चार्ज हो जाएगा। अब क्योंकि चार्ज हमें नजर नहीं आता तो हम नहीं बता सकते कि इस प्लास्टिक रॉड के ऊपर कौन सा चार्ज आया है। ओके, सिमिलरली एक और प्लास्टिक रॉड है, इसको भी हम फर के साथ रब कर लेते हैं तो ये भी चार्ज हो जाएगा। अब वो जो फर्स्ट रॉड था इसको हमने एक सिल्क थ्रेड के साथ हैंग कर दिया और जो नेक्स्ट रॉड था प्लास्टिक रॉड जिसको आपने अगेन फर के साथ रब किया तो ये भी चार्ज हो गया। अब ऑब्वियसली इस प्लास्टिक रॉड को भी आपने फर के साथ रब किया तो एक चार्ज डेवलप हुआ, इस प्लास्टिक रॉड को भी आपने एक फर के साथ रब किया, एक चार्ज डेवलप हो गया। तो जो चार्ज यहां डेवलप होगा वही चार्ज इसके ऊपर भी डेवलप हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे कि हम इस प्लास्टिक रॉड को इस रॉड के करीब लेकर आएंगे। हम जैसे ही इसके करीब लेकर आएंगे इसमें एक फोर्स ऑफ रिपल्शन डेवलप होगी, वो दोनों रॉड जो हैं वो आपस में रिपेल करेंगे, वो दूर दूर मूव करेंगे। तो यहां से ये क्लियर हो जाएगा कि इन दोनों में सेम टाइप ऑफ चार्जेस मौजूद हैं, क्योंकि सेम टाइप ऑफ चार्जेस जो हैं वो आपस में रिपेल करते हैं। ओके, तो यहां पर क्या होगी, यहां पर रिपल्शन हो जाएगी और ये दोनों रॉड्स जो हैं ये ऑपोजिटली मूव करेंगे। क्लियर? तो इस तरह से हमें यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि यहाँ पे सेम टाइप ऑफ चार्जेस जो हैं वो इन दोनों के ऊपर डेवलप हो गए हैं और वो सेम टाइप ऑफ चार्जेस कौन से हैं ये हमें नहीं पता। क्लियर? अब हम एक्टिविटी 13.2 डिस्कस करते हैं। अब आप यहां देख सकते हैं कि यहां 13.2 में एक ग्लास रॉड है और एक प्लास्टिक रॉड है। अब हमने दो डिफरेंट मटेरियल्स ले लिए हैं। अब ग्लास रॉड को हम रब करते हैं सिल्क के साथ इसको हम रब करते हैं सिल्क के साथ और प्लास्टिक रॉड को हम रब करते हैं फर के साथ। क्लियर? अब होगा क्या कि जब हम ग्लास रॉड को सिल्क के साथ रब करेंगे तो ऑब्वियसली इसके ऊपर भी एक charge डेवलप हो जाएगा। अब हमें नहीं मालूम कि इसके ऊपर कौन सा charge डेवलप है। और प्लास्टिक रॉड को हम रब करते हैं फर के साथ तो इसके ऊपर भी एक charge डेवलप हो जाएगा और हमें नहीं मालूम कि वो कौन सा charge है क्योंकि क्योंकि charge नजर नहीं आते। लेकिन अगेन आप क्या करेंगे, उस ग्लास रॉड को आप सिल्क थ्रेड के साथ हैंग कर देंगे और अब इस charge प्लास्टिक रॉड को इस रॉड के करीब लेकर आएंगे। अब जैसे ही हम करीब लेकर आएंगे तो इस केस में एक अट्रैक्शन डेवलप हो जाएगी और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कब डेवलप होती है? जब दोनों रॉड्स ऑपोजिटली charge हो जाएं। क्लियर? ये रॉड अपवर्ड मूव करेगा उसकी तरफ और वो रॉड डाउनवर्ड मूव करेगा नीचे वाले रॉड की तरफ। That's mean यहां पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो गई है। और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कब डेवलप होती है? जब दोनों रॉड्स के ऊपर ऑपोजिटली charge डेवलप हो जाते हैं। क्लियर? यहां पर एक पॉइंट मैं क्लियर करता हूं यहां पे आपको कि मैंने यहां पर कहा कि हम Electric Charge को प्रोड्यूस कर सकते हैं by rubbing a neutral body with another neutral body. तो आपने पढ़ा होगा कि neutral body means no charge, उसके ऊपर कोई charge नहीं है। तो ऐसा नहीं होता, न्यूट्रल बॉडी के अंदर भी चार्जेस मौजूद होते हैं, लेकिन उस केस में क्या होता है कि पॉजिटिव charge और नेगेटिव charge इक्वल होते हैं। That's why हम कहते हैं कि वो बॉडी न्यूट्रल है। लेकिन उस न्यूट्रल बॉडी के अंदर भी charge मौजूद हैं, लेकिन क्या है कि उनकी अमाउंट इक्वल है। ओके, अब जब हम उनको रब करते हैं तो रब करने से होता क्या है, एक बॉडी से नेगेटिव charge जो है वो मूव करके दूसरे बॉडी की तरफ चला जाता है। लाइक let's suppose मैंने कहा दो बॉडीज जो कि न्यूट्रल हैं, अब इस बॉडी में let's suppose four negative charges हैं, इस बॉडी में भी फोर नेगेटिव चार्जेस हैं। सिमिलरली इस बॉडी में फोर पॉजिटिव चार्जेस हैं, इसमें भी फोर पॉजिटिव चार्जेस हैं। अब दोनों बॉडीज क्या हैं, ये न्यूट्रल हैं, लेकिन जब हम इनको रब करेंगे तो रब करने से क्या होगा, हमेशा नेगेटिव charge जो है वो ट्रैवल करके दूसरी बॉडी में मूव कर जाता है। ओके, तो अब जब नेगेटिव charge मूव करेगा, let's suppose कि मैं कहता हूं कि ये नेगेटिव charge जो हैं ये मूव करके आ जाएंगे इस बॉडी में।
अब इस बॉडी में अगर हम देखें तो नेगेटिव charge जो है वो टू एक्स्ट्रा हो गए हैं, तो हम कहेंगे इस बॉडी में टू इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हो गए हैं, that's why इसके ऊपर एक नेगेटिव charge आ जाएगा। अब अगर हम यहां देखें तो यहां पर अब negative positive negative positive, clear, ये तो न्यूट्रल हो गया, लेकिन दो पॉजिटिव यहां पर रह गए हैं, that's mean इसके ऊपर टू पॉजिटिव का charge आ जाएगा। ओके, this is positive और इसको हम कह देते हैं यहाँ पे कि नेगेटिव charge आ जाएगा। ओके, सो इस तरह से नेगेटिव जो charge होता है हमेशा वो मूव करता है और उसकी मूवमेंट की वजह से उन बॉडी के ऊपर चार्जेस जो हैं वो डेवलप हो जाते हैं। अब सिमिलरली अगर हम एक्टिविटी 13.1 को डिस्कस करें, जिसमें हमने कहा था कि प्लास्टिक रॉड हैं दोनों और दोनों को हमने फर के साथ रब किया। जब फर के साथ हम रब करेंगे तो दोनों में same type of charge develop होगा। अब same type of develop, that's mean कि हम कहते हैं कि दोनों में नेगेटिव charge डेवलप हो गया। ओके, तो ये नेगेटिव charge जो है ये आपस में एक दूसरे को रिपेल करते हैं, तो इस तरह से ये दोनों रॉड जो हैं ये रिपेल कर जाएंगे और उनमें एक फोर्स ऑफ रिपल्शन डेवलप हो जाएगी। और सिमिलरली हम अब नेक्स्ट एक्टिविटी डिस्कस करें जिसमें हमने कहा कि ऑपोजिट charge डेवलप हुए हैं, तो let's suppose कि इसमें नेगेटिव charge डेवलप हुए हैं और इसमें पॉजिटिव charge डेवलप हुए हैं। तो इस पॉजिटिव नेगेटिव की वजह से इनमें आपस में अट्रैक्शन डेवलप हो जाती है। तो यहां से क्लियर हो गया कि वो ऑपोजिट चार्जेस जो हैं वो डेवलप हो गए हैं। Now this property of attraction or repulsion between substances is due to the electric charges they acquire during rubbing. अब इनमें जो प्रॉपर्टी जो अट्रैक्शन और रिपल्शन की डेवलप हो चुकी है वो किसकी वजह से हुई है? Just because of the electric charges they acquire during rubbing. तो रबिंग के दौरान इनमें जो Electric Charges बिल्डअप हो गए थे उन चार्जेस की वजह से इनमें अट्रैक्शन और रिपल्शन डेवलप हुई है। क्लियर? I hope आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। यहां पर भी हमने दो न्यूट्रल बॉडीज को आपस में रब किया और उनको रब करने से क्या हो गया, उन दोनों के ऊपर charge डेवलप हो गया। क्लियर? तो इस तरह से हम चार्जेस को प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब लास्ट में we can produce two type of electric charges through the process of rubbing. तो आप रबिंग के प्रोसेस से आप टू टाइप्स के चार्जेस प्रोड्यूस कर सकते हैं और वो दो टाइप्स कौन से हैं? These oppositely charges are convention, conventionally called positive charge and negative charge. तो इन ऑपोजिटली charge को हम क्या कहेंगे? एक को हम कहते हैं पॉजिटिव charge और एक को हम कहते हैं नेगेटिव charge. I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट बोर्ड पर कुछ आउटकम्स हैं वो डिस्कस करते हैं।
From these activities we conclude that first one, charge is a basic property of a material body due to which it attracts or repels an other object. तो charge किसी भी मटेरियल की वो बेसिक प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से वो एक दूसरे ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है या रिपेल करता है। जैसे हमने एक्टिविटी 13.2 में भी डिस्कस किया और 13.1 में भी डिस्कस किया कि चार्जेस की ही वजह से उनमें फोर्स ऑफ रिपल्शन भी डेवलप हो गई थी और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी डेवलप हो गई थी। Second, friction produces two different types of charges on different materials such as glass and plastic. तो यहाँ पर बात की, की गई फ्रिक्शन की कि फ्रिक्शन की वजह से प्रोड्यूस होते हैं दो डिफरेंट टाइप ऑफ चार्जेस। जैसा कि हमने बात की कि आप दो न्यूट्रल बॉडीज को आपस में रब करें, अब जब भी हम किसी चीज को रब करते हैं तो नो डाउट वहां पर फ्रिक्शन भी डेवलप होती है, तो उस फ्रिक्शन की वजह से वहां पर दो डिफरेंट टाइप ऑफ चार्जेस जो है वो डेवलप हो जाते हैं on different materials like glass and plastic. अगर हम यहां पर देखें तो ग्लास के ऊपर पॉजिटिव charge डेवलप हो गया था और प्लास्टिक के ऊपर नेगेटिव charge डेवलप हो गया था। Clear? And the third point, like charges repels each other, कि सेम टाइप ऑफ चार्जेस होंगे तो वो एक दूसरे को रेपेल करेंगे। लाइक एक्टिविटी 13.1 जिसमें दोनों रॉड्स के ऊपर नेगेटिव charge थे तो सेम चार्जेस थे, तो that's why वहां पर फोर्स ऑफ रिपल्शन डेवलप हो गई थी। And the fourth point, unlike charges attracts each other. अब अनलाइक चार्जेस मीन के चार्जेस सेम ना हो। एक्टिविटी 13.2 जिनमें चार्जेस सेम नहीं थे तो उनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो जाएगी। ओके, जब अनलाइक चार्जेस होंगे तो हमेशा वहां पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होगी। And the fifth point, repulsion is the sure test of charge on a body. आपने किसी भी बॉडी पर टेस्ट करना हो कि इसमें charge मौजूद है या नहीं, तो आप उसका रिपल्शन टेस्ट करें और रिपल्शन टेस्ट से ये क्लियर हो जाएगा कि उस बॉडी के ऊपर charge मौजूद है या नहीं। Now the question is कि हम अट्रैक्शन वाला टेस्ट क्यों नहीं करते? I hope इसका आंसर आपको नेक्स्ट lecture में मिल जाएगा। सो, अब इस टॉपिक के लास्ट में एक सेल्फ असेसमेंट है जिनके आंसर्स आपने करने हैं। अब फर्स्ट क्वेश्चन उसमें ये पूछा गया है कि do you think that amount of positive charges after rubbing is equal to the amount of negative charges? कि जब हम दो बॉडीज को रब करते हैं तो एक बॉडी के ऊपर पॉजिटिव charge डेवलप होता है और एक बॉडी के ऊपर नेगेटिव charge डेवलप होता है, तो क्या रबिंग के बाद उन बॉडीज पर पॉजिटिव चार्जेस और नेगेटिव चार्जेस इक्वल होंगे?
यस, वो इक्वल होंगे, बिकॉज अगर हम यहां पर देखें तो इन दो बॉडीज को हमने जब रब किया था तो इसके दो इलेक्ट्रॉन्स मूव कर गए थे यहां पर। दैट्स मीन कि इस केस में आपके पास टू नेगेटिव चार्जेस एक्स्ट्रा हो गए। सिमिलरली अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर पॉजिटिव चार्जेस दो आपके पास एक्स्ट्रा हो गए हैं, तो यहां पर टू पॉजिटिव चार्जेस जो हैं वो एक्स्ट्रा हो जाएंगे। तो हम कह सकते हैं कि yes, the positive charges and the negative charges are equal after rubbing. Okay, clear? तो सेकंड क्वेश्चन है, what would happen if a neutral rod come closer to a positive charge rod? तो जैसे ही आप पॉजिटिव चार्ज रॉड एक न्यूट्रल बॉडी के पास लेकर आएंगे तो उस न्यूट्रल बॉडी में अभी यहां पर क्या है कि पॉजिटिव और नेगेटिव इक्वल हैं, दैट्स वाई वो न्यूट्रल है। लेकिन जैसे ही आप पॉजिटिव रॉड उसके पास लेकर आएंगे तो होगा क्या कि नेगेटिव चार्जेस जो हैं वो सारे अट्रैक्ट होकर उस रॉड की एक साइड पर आ जाएंगे और पॉजिटिव चार्जेस जो हैं वो सारे एक साइड पर आ जाएंगे। तो अब जो नेगेटिव वाली साइड होगी वो उस पॉजिटिव रॉड से अट्रैक्ट कर जाएगी। क्लियर? और एंड आई होप कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट lecture में मजीद क्लियर हो जाएगा। ओके, सो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।